हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई योटूब चैनल प्रेमजित स्टडी पॉइंट तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में फिर से एक मल्टिप्लिकेशन ट्रिक लेके आया हूं जो कि बहुत ही असानी से इस को सौल कर सकते हैं अगर मैं जो ट्रिक बता देता हूं तो बहुत ही असानी से हो जाएगा और ज्यादा आपको कुछ करने की अफसकता नहीं है इससे पिछले वाले वीडियो में मैं बताया था 101 में किसी भी संख्या से मल्टिप्लाई करें तो कितना होगा और 102 में भी किसी सं वीडियो स्टार्ट करता हूं और देखते हैं आज का जो यह ट्रिक है यह कैसे को सौल करें के कौन सा ट्रीक है तो चली वीडियो के स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंट्स जैसा कि यहां देख रहे हैं फस्ट कोश्चन है ट्वेंटीफॉर में मल्टिप्लाई करना है 99 से कोई समय नहीं लगेगा करने में ठीक है पहला मैं दो टाइप से इसको सौल करना बताएंगे आपको जो अच्छा लगेगा आप उससे सौल कर सकते हैं तो देखिए फ्रेंट्स यहां पर है ट्वेंटीफॉर और डबल नाइन है तो इसको कैसे सौल करेंगे चलिए मैं सबसे पहला काम किया करना है 24 से मल्टिप्लाइ करना है तो इसमें एक कं गर देंगे तो कितना होगा 23 पहला काम मतलब पहला स्टेव सेकेंड्स यह हैं यहां जो दीख रहा है récup है ना इससे multiply करना है और डवल 9 है इसलिए हम यहां क्या करेंगी वन पर डवल 0 देते हैं ठीक है और हंडेड में से 24 को घटा देंगे हंडेड में से 24 को आप घटाएंगे तो कितना हो जाएगा इंसर टेन में से 4 जाएगा तो क्या हो जाएगा 6 ठीक है यह तो बच जाएगा 9 9 में से 2 जाएगा तो कितना होगा 7 तो आपको हो जाएगा यह एंसर पहला मेठड यह है आप समझ गया कुछ नहीं करना है अगर यहाँ 24 से मलटिप्लाई करना है तो पहले तो करेंगी 23 एक कम करके तो 23 24 में से 1 माइनस करेंगे तो 23 और दूसरा नम्बर है कि 100 में से 24 को माइनस कर देना है 100 में से क्या करना है 24 को माइनس करhen गहीं तो 76 यह ओग सबसे पहला काम क्या करना है यहां 24 है तो 24 में से एक कम कर देंगे तो 23 यह बाद समझ में आ गया होगा उसके बाद क्या करना है वन अपना मन से लिख लिजिए और यहां अगर यहां नाइन है तो 00 आप दे दिजिए अगर यहां टीरपल लाइन से मल्टिप्लाइप करना ओगा तो 000 देंगे लेकिन फिलाल ये आपका अब तो आपको समझ में आ गया होगा ठीक है यहां फिर आप इसी को एक और तरीके से बना सकते हैं मैं पहले इसका एंसर लिख देता हूं 23 और 76 चलिए इसी को एक और ट्रिक से बना सकते हैं अगर आपको ज्यादा लग रहा होगा इसमें कुछ करना है इसमें ऐसे कुछ करना नहीं है बेट मैं वह भी बता देता हूं आपको उस तरह से सकते हैं जैसे की यहां देख रहे हैं कोशन है है 24 इंटु डाइं तो हम कुछ नहीं करेंगे इस कोशन के लिए यहां 24 है तो आप 24 लिख दीजी सबसे पहला काम ठीक है डावल 9 है तो यहां double 0 दे दीजिए दे लिए यही काम करना है उसके वाद यह 24 को Minus कर है इसमें से 24 क्या करना है माइनस करना है तो आप देखिए 10 में से 6 गया तो कितना होगा तो यहां हो गया तो इतना ही इंसर आया तो आप दोनों में से जो मीठड आपको पसंद है आप यवज़ कर सकते हैं ठीक है दोनों तरीके से इंसर करेंगे तह तना ही आएगा ठीक है दोनों में से कोई तरीका युज़ करेंगे त hypoth now याएगा जैसे कि आप दिख लीजिए यहां भी कि के के 23or76 तो चलिए अब मैं next question देखते हैं तो तो फ्रेंड्स मैं आसा करता हूँ कि आपको यहां ट्रिक्स बज में आ गया होगा चलिए तो नेक्स्ट को बताते हैं ताकि आपको और अच्छे से आ जाए तो दिखेंगे सबसे पहला यहां कोश्चन तो हो गया अब सेकेंड कोश्चन जो है आप गौर्ड से देखिए और 20 हैं और डबल नाइन ठीक है 20 इंटोll नाइन तो आप दोनों में से कोई उच कर सकते हैं सबसे पहले करेंगे हम ठीक है तो यहां 20 है 20 से एक कम करेंगे तो 19 हो जाएगा 20 से 19 और 80 उसके वाद आप कर सकते हैं दूसरा तरीका जो बताया था तो यह जो है 20 इंटू 99 तो आप कर सकते हैं जो दूसरा मेठर में बताया था 20 है तो सबसे पहले 20 लिख दीजिए ठीक है यहां बढ़न यह तो डबल जीरो देंगे उसके बाद 20 क्या करना है माइनस कर लेना है आप करके देखे जीरो और यहां हो गया यह 10 10 में से 2 घटाएंगे तो कितना होगा 8 और यह कितना बच जाएगा यह वन इसको करी दिया है तो 9 तो यह 9 हो जाएगा और यह भी वह जाएगा यानि उतना ही एंसर आ गया तो आप दोनों में से कोई मेटर्ड यूज करेंगे तो इंसर तो वही आएगा तो मेरे लिए तो मै यहि कहुंगा यह हूए तकि और अच्छे से बन जाया है और जल्दी बन जाया चली आपको मत दून में सक्वाइग कर सकते हैं चली फ्रेंट्स तो आप हम नेक्स्ट कोश्टन की और बढ़ते हैं तो फ्रेंट्स नेक्स्ट कोश्चन एक मेट पहले इसे ही रेस कर देता ताकि आपको समझाने में बन पाएं तो देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट कोश्चन है यहाँ पर 48 इंटू डबल नाइन कुछ नहीं करेंगे सबसे पहले एक कम करना है 48 से तो 47 हो जाएगा ठीक है और उसके बाद 100 में से 48 माइनस करना है तो 100-48 अप मन में में भी कर सकते है अगर ज्यादा प्रैक्टिस हो जाएगा तो आप मन में भी कर सकते हैं टो हें से एट जाएगा तो कितना होगा टू यह बच जाएगा 9 कि यह तक इतना होगा फाइब कितना होगा फाइब यानि इसका एंसर होगा 4752 ठीक है तो लिख देते हैं 475 तू आपको श्माद में आगे होगा अगर आपको यकिन नहीं है तो जो बच्वन से करते आ रहे हैं सब्सक्राइब करके आप यूज कर सकते हैं इतना ही एंसर आएगा ठीक है आप चेक करके भी देख सकते हैं चले फ्रेंट्स अब नेक्स्ट कोशन देखते हैं अगला कोशन है 75 x 99 बहुत असानी से कोशन यह विश्वल हो जाएगा तो सबसे पहले हम लिखेंगे 75 है तो 75 से एक कम करेंगे तो 74 और 100 में से 75 मैनस करेंगे तो कितना हो जाएगा 25 देखिए यहां 100 में से आप 75 मैनस करेंगे तो कितना हो जाएगा 10 में से 5 गया 5 और यह जो है 9 बचेगा 9 में से 7 गया 2 यानि हो गया 7425 लिख देते हैं 7425 ठीक है चली फ्रेंट्स अब हम नेक्स्ट कोश्चन के और बढ़ते हैं तो नेक्स्ट कोश्चन यहां देखिए 62 इ 229 तो फ्रेंट्स यह भी कोश्चन बहुत ही असानी से सॉल्व हो जाएगा हम क्या करेंगे सबसे पहले 62 में से 1 माइनस करेंगे तो 61 हो जाएगा और फिर से 100 में से 62 क्या करेंगे माइनस कर देंगे ठीक है तो 10 में से 8 सोड़ी 10 में से यहां 2 जाएगा तो कितना होगा 8 उस तो आपको यह एंसर हो जाएगा 61 ठीक है और 38 चलिए अब हम नेक्स्ट कोश्चन की और बढ़ते हैं प्रेंट्स मैं आसा कर रहा हो कि आज जो मैंने ट्रिक बताया वह आपको समझ में आया होगा अच्छे तरह से चलिए तो आप फिर नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं अगर अच्छा लगा होगा ट्रीक तो आप मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें चलिए तो देखते हैं 79 इं यह बारबर कर रहा हूं मैं आपको समझने के लिए बता रहा हूं तो टेन में से 9 जायेगा तो 1 होगा ठीक है और यह बच जागा नाइन में से 7 गया तो 21 नाइन में से से 7 जाय ला यानि से कि यहां देख रहा है 97 इंटू डबल नाइन है ठीक है 97 इंटू डबल नाइन है तो इसे कैसे सॉल्फ करेंगे तो फ्रेंट्स कुछ नहीं करना है यहाँ 97 है तो एक कम करेंगे तो 96 हो जाएगा और 100 में से आप घटा सकते हैं 97 यह तो आप मन में बहुत ही असानी से कर सकते ते थे फिर इससे कितना हो जाएदक हुव 3 और यह बैच है आइन तो नइन में सेनने हैं कितना होगा जी रो कितना हऊगा Bone9 इह हमेसा टू डिजिट में लिटना ऐसा विडियो में बस इतना ही नेक्स्ट दे मैं थ्री डिजिट वाले ट्रिक बताऊंगा कैसे सॉल्फ करते हैं जैसे कि यह कोशन रहेगा 24 54 x 9 यह अगले वीडियो में बताऊंगा कि इस कोशन को कैसे सब्सक्राइब करेंगे ठीक है आज के लिए वस इतना ही तो चलिए वीडियो को समात करते हैं लास्ट में फिर से मैं एक बार चोटी से करेंगो समात करते हैं